स्वागत है दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ देखेंगे आज का ये टोपिक काफी महत्पुन टोपिक है अगामी जो भी छात्रें चात्राओं का एक्जाम होने वाली है तो यहां पर हम 200 परश्ण लाए है वन लाइनर परश्ण है और इसे 10 से 12 नमर का जो क्वेश्चन भी दो से 3 नमर का क्वेश्चन रिपीट किया गया है अभी तक में जितना भी सिप्ट में एक्जाम हुआ है ठीक है इंटरनेट से भी एक से दो क्वेश्चन अटेच किया गया है पावर पॉइंट से 3-4 और बाकी MS वर्ट से 12-13 क्वेश्चन और 25-26 नमर का जो क्वेश्चन उठाए गए है तो यहां पर देख लेंगे 200 परस्ण है और सभी टॉपिक को लेकर यहां पर जो है क्वेश्चन बनाए गया है तो आप लोग इस क्वेश्चन को अटेंट जरूर करेंगे जो भी छात्र को अगामी एक्जाम है उसके लिए काफी महत्पुन आ जाएंगे ठीक है चलिए हम टोटल 200 परस्ण को काफी कम समय में डिसकर्शन करते है ठीक है वन लाइनट परस्ण है जैदा समय नहीं लगेगा ठीक है चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि कम्पीटर का जनक किसे कहा जाता है तो इसका राइट अंसर जो है चाल्स हो जाएं विंड्सरक को ठीक है उसके बाद फोर्त में आपको जानकाईद एक निबल किस्त चार बीट बड़ावर एक निबल होता है और आठ बीट बड़ावर एक वाइट होता थीक है तो यह आप लोग पैचले वीडियो समय जाकर देख सकते हैं और आप लोग का दूर हो किसी भी प्रोग्राम में एक बाइट के बढ़ावर होता तो ऐख मनाया जाता है तो सक्षादा दिवह मनाई जाते हुद दिसंबर को मनाई जाते ठीक है चलिए आठ में आपको जानगा इदना है कंपीटर के माऊस का अविस्तार किस ने किया टो डगल्स एंजल वर्ड हो जाएंगे इसका राइट एंसर उसके बाद सबसे पहला computer का नाम क्या था इनयक्ट-क मैं अपको ज्था कि गिविखने इंटरनेट साइट को चलाने के लिए अनुपात मिलता है तो ब्राउजर से कोई भी आप इंटरनेट को एक्शेस करेंगे ठीक है चलिए 11 में आपको जान का एद रहें कंप्पीटर में डाटा का अर्थ क्या है तो computer में जो भी डाटा है वह एक से Powerful Computer ओसे पावर फुल computer जो होता है उसके बाएं किसे Intelligent पिता माना जाता है तो यहां में का अर्थी को मना जाता इसका राइट अंसर यह हो जाएंगे जों में का अर्थी हो जाएंगे तो artificial intelligence जो computer है फाइफ जनरेशन के तो उसका पीटा जो है जौन मेका आर्थी है ठीक है यह आप लोग ध्यान में रखेंगे उसके बाद स्वाला में आपको जान काई नहीं कंपीटर साइंस के पिता किन्हें कहा जानता है तो एलंग टूरिंग हो जाएंगे कि miser of science हो जाएंगे यह आप लोग ध्यान में रखेंगे उसके बाद स्वाला में आपको जान काई काई सब मोडिफाइर की है उसके वाद 17 में आपको जान काई ौर्नवाली कोन होती है तो ri m और यूज होता है यह आप लोग ध्यान में रखेंगे चलिए उसके बाद 19 में आपको जानकाई दना है कि प्रिंटर की क्वैल्टी मापने के लिए कौन सी यूनिट का परियोग क्या जाता है तो कम्पीटर का जो क्वैल्टी मापते हैं वह डिपी आई में डॉट पर इंच मामत लग०्स के प्रिपे और कंपीटर का जो गती होते हैं प्रिंद्ध को क्या जाता है आगे जनक है को कीस नाम दना यह ब्याजानिक भासाँ में जो है यूट किया जाता है इसका-छे कर HERE आप झाल में रखेंगे श्यान में ना कि वाइफाय का पूर्ण रुप क्या होता है तो फिडेल्टी होता है ठीक है यह आप लोग रहेंगे वाइलेस होता है वाइफाय का फुल पर उसके बाद 24 में आपको जानका ही दना है कि फॉर्टॉन का पूर्ण रूरुप क्या होता है फॉर्मुलार ट्रांसलेशन होता है लिवाइफ यहां पर 22 इसके अम जानते हों चलिए यहां पर आपको जानका ही दना है देखें के अलवा अप्टिकल डिक्स नाम से जानते है यह आप लोग रखेंगे उसके बाद 27 इसमें आपको जानका ही तना है विसका परथा मिट्ञेड को पर संब्सक्राइब क्या था तो इसका पर्थम नेटवर्ट अच्छा वह अर्पेनेट था उसके बाद 28 में आपको जानका इतना है कि कम्पीटर यूजर की बेदता की पाचान करने वाली पदति क्या कर लाती है तो आफिटिकेशन के नाम से जानते जैसे गएवब consumption करते हैं और वहाँ पे पासवर्ड मानता है उससे इसना के नाम से हम जानते है ठीक है 29 में आपको जानबाएगि किसी इया प्रोग्राम एक च्छानक बंद होया ठीक है उसके बाद 30 में आपको जानका ही जाना है कि रोम का pull form क्या है अधरा यह रिढ ली मेमोरी और रेम का जब पूछेंगे तो read only memory होंगे यह अप ध्यान में रखेंगे उसके बाद 31 में जान काईडना कि जब पीटर से किसी टोक्मेल को प्रिंट करने बहार निकालते है तो से क्या करता है तो कंपिटर से सव्प कोबी को हम जब भी प्रिंट करते हैं manif परो से हं हार को बीक नाम से धरीकर चलिए उसके बाद 32 में आपको जानकाई दना कि computer की मुख system board को क्या कहते हैं तो motherboard के नाम से जानती है चलिए उसके बाद 35 में आपको जानकाई दना कि IPv6 address में कितने bit होता है तो IPv6 में 128 होता है और IPv4 में 32 bit होता है यह आप लोग ध्यानम रखेंगे चलिए उसके बाद 34 में आपको जानकाई दना कि किसी भी प्रोग्राम के चित्रिया रुपांतर को क्या कहा जाता है तो फलोग चार्ट होता है चलिए उसके बाद 35 में आपको जानकाई दना कि parallel port किसी device में पडियोग होता है तो printer में होता है यह आप सब्सक्राइब किया होता है कि उनिफर्सल सिर्याल बशक्राइब दना कि अपको जानकाईब में परेंटियम सब्द का संबंद지는 कि कि से हैं तो micro processor है गया थिक है तो रिइंसर जार्थ हो जाएंगे उन चालिसंवरा फोंड़ा जानकाई दना है फल कंपंए तूरा बनाया ग सिस्टम बनाया गया था जिसे हम ओस के नाम से जानते हैं में ऑपरेटिंग सिस्टम ठीक है चलिए उसके बाद 40 में आपको जान काई ना किसी बैंक में चेक को रीड करने के लिए किस बीधी का उपयोग किया जाता है तो म.I.C.R. इसका फूल- hani, होता है, मैगनेटिग इन्टर इंघरीडर से चलिए च ÖLchlossen सिसी कांपिट कमपीटक बनाने में क्या पढ्योग होता था तो पर पर हम चांपिघ के जो कंपीटर था फर्थी उसके बेकबोन से रफश्टिपगरण साथ व्वडोट यह लगता है तो बैकबोन से अपको जान का इसा प्रोग्राम जो उच अश्तर की भासा बदल से कमपाईलर के नाम से जानते हैं पईतालिस में आपको जानका इतना काई दना कि देखने के लिए पर्ड्यूक्त किये जाने वाले सब्सक्राइब को क्या करते हैं तो ब्रॉजर बोलते हैं उसे ठीक है चलिए उसके बाद चालिस में आपको जानकाइद आए कि इस तरह की मेमोडी है तो इस जो नॉन भॉले मेमोडी होता है और भॉलने वाला तो यह आप लोग ध्यान बढ़ेंगे और रोम जो होता है वो नौन फोलाटाइल होता है तो यह आप लोग सुधार कर लेंगे चलिए 47 में आपको जानकाई दना है कि इमेल संदेश के लिए एस्टोडे जगा होता है उसे हम मेल बॉक्स के नाम से जानते हैं जो भी आपका मे लेकल बॉक्स में आते हैं इसे जानते ख़ेंगे 49 में आपको जाहद का दना है कि कम्पीटर में किसी दल सी परस को फिर से लट करने के-लिए कुण सा बटन दवाथ तो भी आपको जाए हम आकि कम्पीटर में का मुख होता है तो पुल रूप और साथ है करता कि कम्पीटर को उसके लिए हम ups लगाते देखें होंगे सारे कार्यालाय में इस तरह से ups लगा रहता है जो हमें पावर बेकप मिलता है ups से तिसे हं आप लोग ध्यान रखेंग तक कि अपको से लेकर 12 तक को हम फंसन की के नाम से जानते है ठीक है और एस लेकर जार तक जो भी है वह अल्फावेटिकल के नाम से जानते है अल्फावेट ठीक है यह आप लोग ध्यान में रखेंगे प्यावन में आपको जानकाईद के प्रथम गन्ह यंद्र तो फावश था 20 सबसे पहले सुपर कंप्यटर का निर्मान हुआ था नहां पर पुड़ा वर्ड में सबसे पहला जो सूपर कम्पीटर का निर्मान हुआ था 1909 हुआ था ठीक है यह आप लोग ध्यान में रखेंगे चोबन में आपको जानकाइब किषब के कम्पीटर है तो मैंक्रो प्रोसेसर यह सद्वर प्रजाद के अवशकता होती तो चांपन में आपको जानकाइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्रयोग किस्ने involved पड़िक सब्सक्राइब कर दो तो लेडी ईडा लोवलेंज ठाथीक है पर्थम प्रोग्रामर लस्फार पर्थम प्रोग्रामर जो था यह संख्यकी संश्थान यहां पर देख लेंगे भारतिय आटियात क्वैइब दूसरा कंपीटर यूराल कहा ष्थापीः गया थो भारत संखेक Oxygen ऐसम यह कुछ और चाहिए था यहां पर कुछला क्षकन पर शूत तोपिकुट गया है चलिए उसके बाद आपको जानका है कि सुचना तकनिकी का सबसे महत्मुन सोच क्या होता है तो सुचना देखना या उसे इंफर्मेशन लेना देना यह सब कंप्यूटर से होता है ठीक है चलिए उतके बाद अनलिटिक इंजन था वह मेकनिकल था ठीक है एनलिटिक इंजन बनाया था चाल्स वेवेश के द्वारा और उसका नाम जो था मेकनिकल था तो यह आप लोग द्हान में रखेंगे तीरे सट में आपको जानकाई तना कि पर्थम यांतरी गन्ना मसीन का अविस्कार हुआ था त कम्पूटर का अर्थ होता है डाटा प्रोसेसिंग करना ठीक है इसका राइट ये हो जाएंगे कंपूटर का आर्थ ह्टा को प्रोसेसिंग में मतलगा ड्राओं इंफ्टर को यूजर को समझने लाइक बनाती है ठीक है चलिए उसके बाद 65 में आपको जानकाई तो परकार क यहां पर पुछा जा रहे किसके रूप में एक साथ करने को करने को हम उसे नेटवर्क बोलते ठीक है तो राइट अंसर इसका नेटवर्क हो जाएंगे चलिए उसके बाद सरसर्थ में आपको जानका इतना है कि एक छोटे सिलिक्वन चीपर टांजिस्टरों और इलेक्टोनिक उपकरनों के साथ पुर्म इलेक्टोनिक सर्कीट को क्या कहा जाता है तो सब्सक्राइबैंगे आपको जानकाईद नहीं कि एक ऐसा इलेक्टोनिक उपकरन जो टाटा को प्रोसेस कर दा है उसे सुचना में बदलता उसे हम प्रोसेसर के नाम से जानते हैं उसके बाद शाप्रम की तिरतिया पीधी में पड़किये जाना वाला पर्मों घटक था तो है ठीक है चलि उसके बाद 72 मैं आपको जानकाई देना कि ऐसे compiler डिधियर और यात्रा करने फैए उपूंप के लिए सबिधा होते है उसे laptop हम कर समंदी था है उसके बाद 73 मैं आपको जानकाई देना कि personal computer ki स्रेनि से संभणती था तो प्रफशनल chance computer सबसे पहला मीनी कंप्यूटर क्या था यहां पीडीपी पॉइंट आठ था यह आप लोग ध्यान में रखेंगे और सबसे पहला माइक्रोग प्रोसेसर जो था इंटेल 40000 था जो आईबी एम के द्वारां विक्सित किया गया था ठीक है चलिए उसके बाद आपको जान काई तो सब्सक्राइब करें कि अनुराग क्या है तो अनुराग के जगह आप अनुपम कर लेंगे यहां पर अनुपम जो है उसके बाद आंगे जान का है कि भारत में लगाया अगया पहला क्या था भारत की बात हो रहा है था आप सीटूप्यट एम लगाया गया था आप लोग ध्यां में रखेंगे भाद में जो लगाया गया था एक चीज्ट थी टू एम उसके बाद आसी में आपको जानकाई देना कि अश्टेशन पर परदर्शन बूर को क्या कहता है तो रेल बेस्टेशण में दिखाए जाते हैं और भी अन्य तरह कि जो जानकाई यहां पर बोड जो लगाए रहती है वह आउट्पुट के नाम से हम जानते हैं ठीक है उस पर हम कुछ दिखाई दे रहा है को वो मतलब आउटपूट दे रहा है ठीक है उसके बाद चोड़ासी में आपको जानकाई दना कि डाश-डास से तात पर एक ऐसी पर नाली से है जिसमें की कम्पीटर द्वारा प्राप्त परिनामों को कागज के उपर छाप पर अश्थाई रूप से उप्योकरताओं को प्र अनुबादित कर मानव को समघने योग में मानव की समय योग भाशा में प्रश् valid करते तो फोट करते है DAVID होते टिक है फ्रॉसे करके जो आउटपूट देते है उसे उ 와 elbows होते है मतलब कम्पीटर से जो बी मतलब information है उसको मतलब अनूबादित यानि प्रोसिस करके मानव करने और प्राप्त करने की शुविधा करने की शीविधा देती है मोडेयम कि यहां पर दखेंगे जानकाइद नहीं जब भी आ जाएंगे उसके लिए मोडम हो जाएंगे ठीक है तो वह किसी टेलीफॉन लाइन पर कम्पीटर पर जानकाई को परशारित और प्राप्त करने की सुविधा देता है तो मोडम होता है ठीक है इसका राइट एंसर मोडम हो जाएंगे उसी वाद सतासी में आपको जानकाई रहे कि आपको क्या चेक्स और नुमिरिकल डाटा को पर्वेस किये जाते को कीबोर्ड होता है फिते रहे उसके मोडम हो जानकाई रहे कि एक्सक्र गया तो पिक्चर और टेक्स दोनों करता है उसके बाद 90 में आपको जानकारी मिलता है यूजर से मिलता है तो यह हो जाएंगे ठीक है यहां पर देख लिनेंगे वह जो प्रोसेसर को यूजर से यूजर से मिलता है चलिए उसके बाद आपको जानकाई रूप क्या है तो विजवल डिस्पलाइ यूनिट होता है तो में इंक काईक्टर होता है यह जैदा रिएंक में उप्योग होता है चेप को रिट करने के लिए ठीक है चलिए उसके बाद तेरादबय हम आपको जानकाई करसर वाले चीन को हटाने की सौटकर्ट कुझी क्या होता है तो डिलीट कुझी से जबाएक और यहां पे समझ सकते हैं जैसे हमने यहां पर टैप है और राम यह होना स्टार्ट हो जाएंगे मतलब राइट साइड और लेफ साइड से लिए के नाम से जानते है ठीक है और इसका महत्पुन जो है डिश्पला डिवाइस हो जाएंगे उसके बाद आपको जानकाई किसी चीत को कंप्यूटर में संग्रित क्या जाता है तो एसके नर के दौरा आप चीत रहा फोंटो जो भी है टेक्स अधारित को आप कंप्यूटर में डाल सकते स्केनर के दौरा ठीक है 96 आपको जानकाई कंप्यूटर वीडियो गेम खेलना किसे आशान होता है तो जैस्टिक्स होता है ठीक है यह आप लोग जानते होंगे और यह सब को प्रिंट करने के लिए हम प्लोटर का शहारा लेते हैं उसके बाद निना सब्सक्राइब करें क्या है जानकाइब यह तो कीवोड होता है उसके बाद स्वैर्ट को जानकाइब है तो कि यह जाता है तो के आपको Urgen करने के लिए क्या जाता है थीक है चलिए उसके पाद 103 में अपको जानका इदन है तेक्स को पंधी के आरप में मी ले जाने के लिए उनसा कोंची दवाति है त्रीसे मालनी पार्ण राम है लाजन में कमा कर्सार है और शबते कर सर लाना चाहते है तो उसके लिए आप हों कुझी दवाएंगी ठीक है चलिए उसके बाद 104 में आपको जानका ही दना है किसी फाइल को कट करने का जो सौटकर्ट कुझी होता है कंट्रोल एक्स होता है ठीक है चलिए आगे यहां पर जानका ही दना है कि इन्पूट आउट्पूट और प्रोसेसिंग डिवाइसों का एक साथ समू बना दिया जाए तो यह किसे निरुपन करेगा तो कंपूटर सिस्टम से ठीक है तो यहां पर समझ सकते हैं कि इन्पूट होता है एक्सों साथ में आपको जानका ही दना पेर आप्रास को माझना जाता है तो हार्ड वयाष होता है जैसे मोनिटर हो गया यह और पार्इंटर है इसके बाद 108 में आपको जानकाइद है कि डाटा अस्थाय रूप से से नाम से जानते हैं प्रोशेसिंग काइद करना है यहां हाँ पर समझ सकते सब्सक्राइब करते हैं ऑर यहां काम करना है जिसे हम प्रोच्राम करते हैं दूसरा नम प्रोग्राम हो गया ठीक है 111 आपको जानका है क्या computer का वह एडिया है जो प्रोसेस होने वाले डाटा को अस्थाई रूप से होल्ड करता है तो वह मेमोडी होता है ठीक है उसके बाद 112 जानका है नहीं computer system की functionality बढ़ाने के लिए उसके साथ जोरे जाशकने वाले इंती payment destination करने वाले टर्म को परिफेरल डिवाइस करते हैं यहां पर जैसे समाझ सकते हैं कि computer से हम कोई भी चीज़ आउटपुट यानि निकालती है तो उसके साथ जो करनेक्ट होता है वह परिफेरल डिवाइस होता है जैसे printer scanner यह सब साथ से लगाए जाते हैं जैसे computer कोई शितको बाहर यानि आउटपुट लेने के लिए ठीक है उसके बाद तेरह में आपको जानका ही दना है कि computer प्रोग्राम का वह सेट है जो computer को स्वेंग ही monitor करने और अधिक दक्षता से कार्ज करने में सहरता परतान करता है तो सिस्टम सब्ट वेर होता है ठीक है और अरिटमेटिक होता है ठीक है क्या और को जानका है एक software है जो computer को दक्षता से करने और डाटा का ट्रेक रिकॉर्ड रखने के लिए स्वेंग को कंट्रोल करने में शायता पर्दान करता है तो अपरेटिंग सिस्टम होता है ओ एस ठीक है एक सो सतरा में जानका एक कंप्यूटर बिल्ट पर्मानेंट मेमोरी होता है तो रोम होता है यह आप लोग रखेंगे यह कई बाद रिपीट किये गए यह कोस्चन उसके बाद 118 में आपको जानका एदना कि कंप्यूटर बंद होने पर किसका कंटेंट नस्ट हो जाती है तो क कंप्यूटर बंद करने पर भी आपका डाटा या थावात होगा तो सेकेंडरी इस्टोरी डिवाइस में आप जब भी कर देते हैं तो मतलब कंप्यूटर में लाइट चले जाने के बाद जो भी डाटा हो आपका बना रहेगा ठीक है 120 में आपको जानका है कौन सा प्रोग् चस्या-डाटाम तो में पाड़न एक और परेस्टोर में आपको जान गरसफ की प्रोग्राम होता है 124 में आपको जानका रहेगा पहले यह गोला टइप का होता है सीय है और और रूभी कहिंपर परचली था है तो CD का जो अकार होता है वो गोला टैप के होता है यह आप लोग जानती होंगे उसके बाद 125 में आपको जानकाई यहां पर देना है कि यूजर और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच इंस्टर कनेक्शन की तिसरे तरीकों कौन कंट्रोल करता है तो लेंग्वेज टांसलेटर करत है ठीक है उतके बाद 126 में आपको जानकाई यह किस कंपीटर का मुख सरकीट बोड़ है अत्रिक बोड़ को संगल करने के लिए इसमें कनेक्टेड होते है तो मदर बोड़ होता है ठीक है यह किस कंपीटर मुख सरकीट जब भी आ जाएंगे तो वहां पर मदर बोड़ हो ठीक है 137 में आपको जानकाई जना एंक प्रोस Yup को संभधीट करते है तो प्राथ्मिग लिए करता है ठीक है अब प्राथ्मि नहीं ACC करता है करते हैं यह जैसे अपनेमें isAh open किए वह सम्सक्राइभ हो राज यहां जैसे हैं we जो जब तक उसे सेम नहीं करते हैं तो आपका डिलीट हो जाएंगे ठीक है उसके बाद 119 में आपको जानका है कि ऐसे एप्लिकेशन के लिए जिनमें डाटा सिक्र रिकॉल किया जाना है क्योंकि टेप डैस डास है तो सिक्वेंशल एक्सेस मीडियम हो जाएंगे इसका राइट एंसा ठीक है यह कोश्चन कहीं बार रिपीट किया गया है उसके बाद 130 में आपको जानका है कि कटिंग और पेस्टिंग के साथ काटी गई मत्मद ऑफ च्रुप से जो फर होता है जो किलिप बोर्ड में है 131 में पहुता इसके बाद 132 में आपको जानका ही जो पूरे कंपिटर और को कंट्रोल करके रखता है घेए उसके बाद 139 make करता प्रोग्राम को मसीनी भासा में जो अनुबाद करता है किसके दोरा किसी उच अस्तरिया भासा में सिखे गई पुड़े प्रेग्राम को एक लाइन अनुबाद करता है और मसीन भासा में लाइन बाली जो करता है ठीक है 126 में आपको जानकाइद कम्प् movement करने और गंपनाई कि क्रयाओ करने केकी संख्या परनालीमम करता है तो लीटस असक्छित रूप क्या है भीं होता है चै traff ध基本रा मैं प्रीट को संख्यप में कहा जाता है तो यहां बीट को जो है बाइंदरी डिजिट बोलते है ठीक है उसका फूल फर्म होता है उसके बाद 149 में आपको जानकाइद है कौन सी यूनिट संगरा छमता को मापने के लिए पड़ियोग में लाई जाती है तो टेरावाइट होता है टीवी होता है ठीक है कौन सा यूनि यूनिभाऄ होता है ठीक है उसके बाद 149 में आपको जानकाइद है कम्धा मने के लिए यूनिदर का प्रियोग किया जाता है तो सब्हुत्व की जो लंबाई होता है कम्धार का उसको लंबाई को जो मांते है वो अंग में मांते है बीट पर 30 सकेंड यह आप लोग ध्यान और बाइनरी संख्या का जो होता है दो अंग जो होता है यहां पर 143 में देखेंगे तो उसके बाद 144 में आपको जानकाई नहीं कि आधुनिक यूग में सबसे अधिक परियोग होने वाले कोडिंग सिस्टम में सबसे जदा जो परियोग होता था यह आप लोग ध्यानम रखेंगे 145 में जानकाई दना है कि अक्षारों तथा चीनियों को बाइट के रुप में संग्रित करने वाली बीदी है तो कोडिंग सिस्टम होता है ठीक है उसके बाद 146 में आपको जानकाई आप लोग ध्यानम रखेंगे कि यह कई बार रिपीट किया गया एक सिडवल आई का अमेरिकन एस्टेंटर कोड फॉर इंफर्मेशन इंटर्चेंज होता है ठीक है 147 में जानकाई कि सबसे छोटी होता है वह बीट होता है ठीक है उसके बाद 148 में जानकाई दना कि बाइन बाइनरी कोड में जीरो और वन होता है ठीक है और पुछा जा रहा है कि बाइनरी कोड के अनुसार वीद यूतिया मतला सकेंड अस्वंदन का होना कौन से संख्याओं को परदर्सित करता है इसका वन हो जाएंगे यह आप लोग ध्यान में रखेंगे उसके बाद 119 में जा सब्सक्राइब गयिप जाते हैं तो कई बार चार होता है उसके को जानका है हम ऊच्छा रहा है कि एक बराबर होता है तो मिंछ सब्सक्रास लिए न गार इस हो बीट होता है 0 और वन होता है उसके स्वालम में आपको जानकाइद काफी महत्मुन है कि हेक्साधिसिमल परणाली का अधार क्या होता है तो है लाट नहीं पर नहीं था लेलना और किसी अक्षड को इनकों कि टो फटाउर तो रहां कि उसके वाद लिए अंक के बितने अंकों के बढ़ावर होता है तो 158 पर नाहीं कि तीन ऑंकी संख्या पर नालिक एक अंक के बेरावर होता है तो अस्त्रमिक हो जाएंगे ठीक है उसके बाद 169 में किसके बरावर होता है तो इसका निकाल लेंगे आप इसका कितने बरावर होता है इस तरह से इसका निकाल लेंगे तो यह होगा ठीक है उसके बाद 133 में जानकाईद कि सब्क्राइब कर दो मसीनी लेंग्वेज निकाल प्रियोग क्या गया था 164 में जानकाईद जौन सी कमिका और उसका किस सन में हुआ था 1964 में होगा था 165 में जानकाइद है कि यानि बिजनेस के छेत में जो भासा का उप्योग किया गया था वो सबसे पहला जो मतलब प्रोग्राम के लिए भासा विक्सित किया गया था वो सी होगा ठीक है उसके बाद 179 में आपको जानकाइद है होता है ठीक है किस भासा को नीम का पथर का जाता है तो बेसिक हो जाएंगे ठीक है प्रोग्राम का चीत के रूप में प्रणतरसन क्या कर लाता है तो फुलो चार्ट हो जाएंगे उसके बाद 172 आपको जानकाइद है कि जटी लिए यानिक तता बेवसाइक गन्नाओं के जाबा भासा का अविसकार क्या गया था उसके बाद 175 में जानकाइद नाइस सी बेसिक कोबल जावा यह सब जो हाई-level लेवल लेंग बेजा ठीक है एक सुछीएतर में जानकाइद नाज़े नदेश को करंबत समू का अर्ध क्या लाए तो प्रोग्राम होता है ठीक है एक 182 में जानकाइद नाज़ कि फड्रय इस प्रोग्राम लिखे जाते है तो ब्रोग्राम भलता ज princess किसी प्रोग्रामिंग भासा में लिखे को प्रोग्राम का अनुबाद डास बांप सामें कराना अनिवार जाए तो मसीन हो जाएंगे ठीक है उसके बाद एक सब्सक्राइब आपको जानकाई नहीं कि सी प्लस प्लस एक डास द्यास प्रोग्रामिक भासा है तो मड्यूल और होगा ठीक है एक सो बारासी में आपको जानकाई तो आयत हो जाएंगे ठीक है उसके बाद इक सो पचीस में आपको जानकाई चीट के रूप में परदर्सित करने फोलो चार्ठ हो जाएंगे ठीक है एक प्रिष्ट पर पूड़ा फूलो फुलो चाट ने पर और उसे दूसरे के साथ किस आकिरति कीसरीक द्वाला जोरा जा सकता है तो थी हो जाएंगे ठीक है और भी कुछ महत्पुन परस्था यहां पर देख लेंगे कि निर्णाय लेने के लिए ख़लो चार्ट में किसा आकिर्थी का उप्योग क्या जाता है तो डाइमंड हो जाएंगे उसके पार 188 में जानकाई इमेल खाते में होता है जिसे हम मेल बॉक्स के नाम से जानती है उसके डवलुडवलु का इसका आधान परण किसके लिए आवस्चक नहीं हो जाएंगे ठीक है वेब साइट का समूं होता है सुचना थलत पर इंटरनेट को कहा जाता है इंटरनेट का पुड़ा नाम होता इंटरचेंड नेटorders होता है और कहीं कहीं पे लेकिन इंटर कनेक्टेड नेटवर्क इसका सही फूल फॉर्म है तो यह भी आप लोग ध्यान में रखेंगे अगर इंटर कनेक्टेड नहीं होता है और इंटरनेशनल होता है तो यह दोनों माल सकते ठीक है चलिए सब्सक्राइब करके इंटरनेट बैंकिंग से इंटरनेट के जड़िया बैंकिंग ठीक है एक सो अंठानवा में जान करेंगे बैप पेज किसी सब्सक्राइब करके दूसरा सब जो अपन होता है वह है पर लिंक होता है भात में इंटरनेट की सेवाई सरफ पर्थम किसके दोरा उपलब्द कराई गई देथ भी एस एनल के विदेश संचाज निग आपको discussion में मिल जाएगे ठीक है और अगामी जो भी छात्रा एक्जाम है उसके लिए कापी महपूल है ठीक है और जो भी छात्रों का एक्जाम यानि अक्टूबर मन्त में होने वाले हैं तो आप लोग कोर्स लेने से अभी बंजीत तरह चुके है तो discussion में वाट्सप नमर म कर लेंगे दस हजार question आपको मिल जाएंगे और भी कोई जान काई चे तो comment करके पूश सकते हैं धन्यवाद